Bollywood bulletin. दीपिका चिखलिया ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह के दौरान ली गई तस्वीरें की शेयर। एक्ट्रेस दीपिका चिखलिया, जो अन्य हस्तियों के साथ अयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल हुई, ने कंगना रनौत, अनुपम खेर, नीतीश भारद्वाज और सुनील लहरी के साथ कुछ अनदेखी तस्वीरें साझा की। एक्ट्रेस दीपिका को रामानंद सागर की रामायण में सीता का किरदार निभाने के लिए जाना जाता है। शो में अरुण गोविल को भगवान राम और सुनील को लक्ष्मण के रूप में दिखाया गया था। दीपिका ने इंस्टाग्राम पर एक रील शेयर की जिसमें उन्हें अन्य सितारों के साथ पोज देते हुए देखा जा सकता है और बैकग्राउंड में राम मंदिर की झलक है। सैफ ने खुलासा करते हुए कहा, करीना को डेट करने पर रानी मुखर्जी ने उन्हें दी थी सलाह। अभिनेता सैफ अली खान ने एक खुलासा करते हुए कहा कि रानी मुखर्जी ने उन्हें उस समय सलाह दी थी जब उन्हें पता चला था कि मैं करीना कपूर को डेट कर रहा हूँ। टाटा प्ले बिंज के नाउ बिंजिंग के आखिरी एपिसोड में सैफ और करीना से उनकी लव लाइफ के बारे में पूछा गया। सैफ ने कहा, रानी वाकई अद्भुत है। अब मैं उनके साथ दोस्ती करने का पहले से कहीं ज्यादा आनंद लेता हूँ। लेकिन उसने एक बात कही, मुझे याद है हम शूटिंग कर रहे थे और वह कह रही थी, चलो बिना रुके तेजी से शूट करे और इसे खत्म करे और एक दिन की भी छुट्टी न ले और उन्होंने यह भी कहा कि ओ, तुम करीना के साथ बाहर जा रहे हो, मैं बहुत खुश हूँ। मुनव्वर फारूकी को लेकर पूछे सवाल पर बोली आयशा खान, मैं करेक्टर सर्टिफिकेट नहीं देती। बिग बॉस सत्रह फीट से एविक्ट हुई कंटेस्टेंट आयशा खान ने शो में मुनव्वर फारूकी के बारे में पर्सनल बातें शेयर करने के बाद नेशनल टीवी पर उनकी इमेज खराब करने से इनकार किया और कहा है कि वह किसी को करेक्टर सर्टिफिकेट नहीं दे रही हैं। शो में वाइल्ड कार्ड के रूप में एंट्री करने वाली आयशा ने दावा किया कि मुनव्वर ने शो में एंट्री करने से पहले टू टाइमिंग की, झूठ बोला और यहां तक कि एक लड़की को रिश्ता भी भेजा था। एक एपिसोड में आयशा ने मुनव्वर के बारे में और उनकी एक्स वाइफ, बच्चे और उनकी एक्स गर्लफ्रेंड के साथ उनके रिलेशनशिप के बारे में बातें शेयर की थी। शानदार प्रोफेशन है दीपिका, साथ काम करना रहा अद्भुत, अक्षय ओबेरॉय। पीकू के बाद दीपिका पादुकोण के साथ फाइटर में काम करने को लेकर एक्टर अक्षय ओबेरॉय ने तारीफ करते हुए कहा कि उनके साथ काम करना हमेशा बेहतरीन होता है।
अक्षय ने कहा, दीपिका पादुकोण के साथ काम करना हमेशा बेहतरीन होता है। वह उन सबसे शानदार प्रोफेशंस में से एक हैं जिनके साथ काम करने का मुझे अब तक मौका मिला है। अक्षय ने कहा, पीकू में हमारे समय से लेकर अब फाइटर तक कुछ भी नहीं बदला है। अपनी कला के प्रति उनकी प्रतिबद्धता और सेट पर सहयोग की भावना वास्तव में सराहनीय है। बीएनटी की खास पेशकश।